दिखाते हैं स्वामी विवेका नंद छात्र वास का अरिया देखिए न्टेनी अपराध ही यहांपे भाजन का सेक्टर चैनी और वे फेशे ठीट च्छाते थी और इस पुराना जाद हो गया तो नय होसल में खाना पुनता है देख सकते हैं पानी पीने की वी बिवस्ता है फ्रीजर रखा किया है बहुत अच्छा ब्यूस्ता बीवस्ता यह यह तो भूर्ण इस वाइज को दो सब ट्रहने के लिखकर नहीं कोई तो देखे वहां पर लिखा है मै आफ यह तो देख लिए सब ब्रक्ष रखी गई यह वश्ड लिए ब्रॉम को टेरीका के आप खाने पीने का भी वेस्टा अब टॉल रहा हैं तो यहीं रूम है बहुत अच्छा रूम है रहा है और देखिए लिए मतलब की जूं स्पोर्ट होता है इस पोट इवेट में हम तो तेवर टेरिस भी खेलते हैं बहुत गंदा हो चुका है मतलब यूज नहीं समय कि आजा रहा है कि परिक्षा चले तो बच्चे पढ़ने में जहां दे रहा है तो नहीं देख सकते हो कि बहुत अच्छा ब्य बहुत अच्छा और यह बारी फिल्ड है तो मतलब तो फ़्ला गंदा हो गया इवन बच्चे क्रिकेट खेलते चाहें जो काम करना वा करते हैं तो देखें बहुत ब्यस्त है देखने आंदे अच्छा लग रहा है बच्चे सब रहते हैं उपर और नीचे कमरे रहते हैं के जाज एक पुरा नम हो गया है कि ममारततेया को अब एक गैलरी गैलरी है नम डुक्त कहा जाए तो उपर लबच 10 रूम है और बाथ रूम साइट बाथरूूमीरस दोत स्थना आज हैunta 3 यतैली लोग सब लोग का रूम बंध है कि सी का रूम खुलाए गाई तो देखते हैं अपने सबसे आच्या कासे दोस का रूम खुलाते हैं गहुंगुञे उटिंगों गज़ से कि इस रूम में एक और दो देख सकते हैं त्वी मतलब अलमारी तीन है तो मतलब की तीन अलवारी कम काने का मतलब की यहां पर तीन लोग रह सकते हैं एक रूम में तीन स्टुडेंट रह सकते हैं तीन सदिक भी रह सकते हैं इमर्जनसी केस में और देखें एक रूम की बाहर यह स्पेसल तोर से बनाये गया है जो यहां पर बच्चे आके ज्यादा अच्छा रहा है वस्त वस्त चलिए देख लिए पुराना नया होस्टल और हॉस्टल के उपर साइट के देख सकते हैं अच्छा लोकेशन है और यहां तो यहां तो वीडियो में यहां पर यहां पर यह हैं in तो आगे हम अपने होस्टल के च्छत की उपर आ गए तो देख सकते हो कि बहुत अच्छा लगता है देखने भी अच्छा लगता है तो यह लोकेसन देख लीजिए हर दीसाद दिखता है और हावा बतलो ऊपर है दो फ्लोर का जट तो अच्छा है और बहुत अच्छा हावा आता है अच्छा लगता है देख सकते हूं कि इसके अच्छे की गई है और इतना नहीं जानते अच्छा लगता है तो इसे ऊपर चड़ने के लिए दो गेट है और यहां पर चल के आपको दिखा रहे हैं अब ज्यादा नहीं इस पर कोई आता होता है तो यह है अच्छा यहां पढ़ने आओगे तो आप देखोगे कि कैसे अच्छा तो भाई यह आपको डिटेल में बताने के लिए इस वीडियो को अपलोड कर रहा हूं कि कुछ आपको जनकारी मिले वह हम लोग का नया होस्टल बना है उसमें फरस्ट यह लोग रहते हैं इस पुराने होस्टल मे बारे में आपको दिखाएंगे तो यही है बस अ झाल झाल